जैसा कि मैंने आपको बताया था ये डेमो स्टोरी है, तो अगर आप कहोगे तभी ये स्टोरी आगे अपलोड होगी। चैप्टर एक, एक बदकिस्मत लड़का। चलो शुरू करते हैं अपनी इस कहानी को। ये कहानी राहुल नाम के एक लड़के की है जो दिखने में मोटा और भद्दा है और वो विराज इंटरनेशनल स्कूल में पढ़ता था। ये स्कूल दिल्ली शहर के कुछ सबसे अच्छे और अमीर स्कूल में से एक था। 24 मार्च 2024 आज स्कूल का आखिरी दिन था और जैसे ही आर्यन स्कूल के अंदर आता है, उसका सामना अपने चचेरे भाई मुकुल से होता है, जो कि वहां अपने कुछ दोस्तों के साथ आता है और उससे बोलता है, अरे भाई कहाँ जा रहे हो, जरा यहाँ भी रुको। ऐसा बोलकर वो राहुल का बैग छीन लेता है और उसके बैग को खोलकर उसकी किताबें फेंकने लगता है। ये सब देखकर आर्यन मुकुल के पास जा ही रहा था उससे अपना बैग वापस लेने के लिए, पर तभी उसे मुकुल के दोस्त रोक लेते हैं और वही मुकुल उसके बैग में से उसके कुछ पैसे निकालकर बैग को वही फेंक देता है और अपने दोस्तों से बोलता है, चलो लड़कों आज की पार्टी का इंतजाम हो गया। मुकुल के ये कहते ही वो वहां से जाने लगते हैं, पर तभी राहुल मुकुल के पैर को पकड़ लेता है और बोलता है, देख मुकुल, तू हर बार मेरे पैसे ले लेता है, पर ये वाले मत ले, मैंने इनको लोगों के घरों पर काम करके काफी मेहनत से जमा किए हैं। चल साले पैर छोड़ मेरा। ऐसा बोलकर मुकुल राहुल को लात मारकर उसके हाथों से अपने पैरों को छुड़वा लेता है और राहुल वही पूरे स्कूल के सामने जमीन पर पड़ा रह जाता है। वहां से गुजरने वाला हर एक बच्चा उसे ऐसे देख उसके दुख में उसे सांत्वना देने के बजाय उस पर हंसने लगते हैं। ऐसे ही स्कूल का आखिरी दिन भी खत्म हो जाता है। स्कूल से जाते वक्त आज उसके बैच के सब लोग एक दूसरे की शर्ट पर अपना नाम लिख के जा रहे थे ताकि वो उनको आगे भी याद रहे, पर राहुल के साथ इसका उल्टा था क्योंकि कोई भी उसे दोबारा कभी याद नहीं करना चाहता था, इसलिए उसकी शर्ट आज भी दूध जैसी सफेद है। ऐसे ही राहुल रोज की तरह अकेला घर के लिए निकल जाता है। अपने मन ही मन वो भगवान को खूब उल्टा सीधा बोल रहा था, आखिर क्यों भगवान आपने मुझे ऐसा बनाया, आखिर क्यों आपने मुझे बाकी लोगों जैसा चेहरा नहीं दिया, आप एक सामान्य सा ही चेहरा दे देते, कम से कम कुछ लोग बात तो कर लेते मुझसे, पर नहीं, आपने तो मुझे ऐसा बनाया कि कोई मुझसे बात करना तो दूर, कोई मुझे देखना भी नहीं चाहेगा। आखिर मैंने ऐसा क्या किया था भगवान जो मुझे ये सजा दी। ऐसा बोलकर वो वही जमीन पर घुटनों के बल बैठकर रोने लगता है।
अभी वो रो ही रहा था कि तभी आसमान काला पड़ जाता है और आसमान में बिजली चमकने लगती है और न जाने कैसे पर वो सड़क भी एकदम से खाली हो जाती है। तभी वहां एक छड़ी के जमीन पर पटकने की आवाज आती है। उस आवाज से राहुल का ध्यान भटक जाता है तो वो रोना बंद कर देता है और सामने की ओर देखता है और वो देखता है कि उसके सामने एक बूढ़ा आदमी अपनी छड़ी को जमीन पर जोर जोर से पटक कर उसके पास ही आ रहा था। और किसी को अपने पास आता देख राहुल भी अपने आंसू पोंछ लेता है और खड़ा होकर देखने लगता है। जैसे ही वो आदमी आर्यन के पास आता है तो वो उसे बोलता है, लगता है बहुत खफा हो भगवान से। हाँ, क्यों नहीं होगा, पता नहीं किस बात की सजा देने के लिए उन्होंने मेरा चेहरा ऐसा बनाया, पर एक मिनट आपको कैसे पता कि मैं भगवान से नाराज हूँ? राहुल उस आदमी से पूछता है। राहुल की बात सुनकर उस आदमी के चेहरे पर एक रहस्यमयी मुस्कान आ जाती है। तभी अचानक से हवा काफी तेज चलने लगती है और धीरे धीरे वो हवा इतनी तेज चलने लगती है कि राहुल को एक पल के लिए तो लगता है कि वो हवा में उड़ ही जाएगा। तभी वो आदमी बोलता है, मानता हूँ तुम्हारे साथ बहुत गलत हुआ है, पर तुम चिंता मत करो, जिस भगवान ने तुम्हारे साथ बुरा किया है उसी ने तुम्हारी सब परेशानियों का हल भी निकाला है। कैसा हल? राहुल थोड़ा उत्साहित होकर पूछता है। ये है तुम्हारी समस्याओं का हल, वो आदमी ऐसा बोलता है और अपने हाथों से हवा में एक गोल चक्र सा कुछ बनाता है। उसके हवा में एक चक्र बनाते ही ऐसा लग रहा था कि उसने किसी दूसरे बहुलोक का दरवाजा खोल दिया है, क्योंकि उस वक्त उनके सामने एक चक्र था जो कि एक गोल द्वार जैसा लग रहा था। राहुल ये देखकर डर जाता है और कुछ कदम पीछे जाकर वो उस आदमी से बोलता है, ये ये क्या है? ये तुम्हारी जिंदगी का नया रास्ता, वो बूढ़ा आदमी राहुल के सवाल का जवाब देता है। चलो मैं तुम्हें दिखाता हूँ, ऐसा बोलकर वो आदमी उस पोर्टल जैसे गोल द्वार के अंदर चले जाता है। थोड़ा सोचकर राहुल भी उसके अंदर चले जाता है और राहुल के अंदर जाते ही वो पोर्टल जैसा गोल द्वार गायब हो जाता है और मौसम भी पहले जैसा हो जाता है और यहाँ तक कि पहले की तरह सड़क पर गाड़ियां भी चलने लगती है। जैसे ही राहुल उस पोर्टल के अंदर आता है वो देखता है कि वो एक झोपड़ी के अंदर है। फिर वो उस आदमी को ढूंढता है पर उसे वो नहीं दिखता।
फिर वो उस आदमी को ढूँढने के लिए झोपड़ी से बाहर आता है तो वो देखता है कि झोपड़ी के बाहर एक छोटा सा हरा भरा बगीचा है, जिसके चारों तरफ़ लकड़ी से सीमा बना रखी है और उस सीमा के पार है एक बहुत बड़ा और घना जंगल। अभी वो ये सब देख ही रहा था कि तभी उसका ध्यान अपने से बाई तरफ़ जाता है और वो देखता है कि वो आदमी वो उसे यहाँ लेके आया था, वो अचानक से सफ़ेद धुएँ में बदलने लग गया है। ये तुम्हारी ज़िंदगी बदल देगा, वो आदमी ऐसा बोलता ही है कि वो और तेज़ी से सफ़ेद धुएँ में बदलने लगता है। अरे नहीं नहीं नहीं, रुक जाओ, आप मुझे यहाँ ऐसे छोड़कर कैसे जा सकते हैं? कम से कम मुझे यहाँ से बाहर जाने का रास्ता तो बता दीजिए। आर्यन ऐसा बोलकर उस आदमी के पास जाने ही वाला होता है कि उससे पहले ही वो आदमी धुआँ बनकर हवा में मिल जाता है। अरे यार, अब मैं घर कैसे जाऊँगा? आर्यन वही बैठकर सोचने लगता है। अभी वो सोच ही रहा होता है कि तभी एक दो पैरों पर चलने वाला दस फीट का राक्षस जैसा जीव जिसके दो सिंग, लाल आँखें, साड़ जैसा शरीर था, वो जंगल से बाहर निकलकर उस घर की ओर बढ़ने लग गया था। इसे देखकर आर्यन की डर के मारे हालत खराब हो गई थी। वो तुरंत ही भागकर उस घर से टिक कर खड़ा हो जाता है। तभी वो राक्षस उस जगह के पास आकर उस लकड़ी की बाउंड्री पर हमला करता है। आम तौर पर यहाँ अगर कोई भी लकड़ी की बाउंड्री होती तो वो उसके एक ही वार में टूट जाती, पर इस घर की तो बाउंड्री वुड पर कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा था। ऐसा लग रहा था कि कोई चीज उस राक्षस को उस सीमा के अंदर नहीं आने दे रही। और ये देखकर राहुल चैन की एक सांस लेता है। फिर वो वहीं पर बैठ जाता है और ऐसे ही दो दिन यहाँ बिताने के बाद वो इतना तो समझ गया था कि जंगल का कोई भी जानवर इस घर की बाउंड्री के अंदर नहीं आ सकता, क्योंकि इन दो दिनों में बहुत सारे जानवरों ने इस घर पर हमला करने की कोशिश की पर कोई भी कामयाब नहीं हो पाया, चाहे वो पंख वाला भालू हो या 101 आंखों वाला जेली जैसा जीव। इन दो दिनों में आर्यन को झोपड़ी में से एक भाला भी मिला था। काफी टाइम से वो उसको चलाने की प्रैक्टिस भी कर रहा था और अभी भी वो अपनी प्रैक्टिस ही कर रहा होता है। तभी उसे एक और जानवर की चीख सुनाई देती है और जब वो अपना मुंह घुमाकर चीख की तरफ देखता है तो वो देखता है कि एक जानवर जिसके कान लंबे लंबे थे और उसका चेहरा खुद राहुल से भी भद्दा था और वो दो पैरों पर चल सकता था। इतना ही नहीं, उसके सीने पर एक कवच भी था। वो लगभग एक इंसान के जितना बड़ा होगा, बस उसका रंग हरा था।
जैसे ही वो जानवर राहुल को देखता है तो उसके मुंह से लार टपकने लगती है और उस जानवर को ऐसे देखकर राहुल जो कि उस झोपड़ी के कवच के अंदर था उसका भी एक पल के लिए गला सूखने लगता है। फिर वो जानवर बहुत ही तेजी से उस घर की तरफ भागने लगता है, पर जैसे ही वो झोपड़ी के बाहर की बाउंड्री वुड से टकराता है वो कुछ दूर फिका चला जाता है। पर वो हार नहीं मानता और वो दोबारा आता है और उस लकड़ी की बाउंड्री को पार करने की कोशिश करता है, पर वो चाहे कुछ भी कर ले वो उस लकड़ी की बाउंड्री को पार नहीं कर पाता। और उस जानवर को ऐसे कोशिश करता देख राहुल भी अपना भाला उठाता है और उसे सीधा उस जानवर की छाती के बीचों-बीच डाल देता है और वो जानवर वहीं मारा जाता है और उसके मरते ही वो जानवर भी उसी आदमी की तरह धुएं में गायब होने लगता है। पर इस बार उस जानवर के गायब होने के बाद उसे कुछ चीजें पड़ी दिखती है। अभी वो उन चीजों को देखकर समझ ही रहा था कि ये सब क्या है, तभी उसकी आंखों के सामने एक ब्लू स्क्रीन आ जाती है और उससे बोलती है, तुमने पहला टास्क पूरा किया, आपका लेवल अप हो रहा है और पहली बार लेवल अप होने की वजह से आपको स्पेशल रिवॉर्ड भी मिल रहा है। आपके स्पेशल रिवॉर्ड के तौर पर आपके शरीर को विकसित किया जा रहा है, विकास शुरू हो रहा है, विकास शुरू हो रहा है। और फिर राहुल को एक सफेद धुआं घेर लेता है और उस धुएं की वजह से राहुल को नींद आने लगती है और वो वही बेहोश होकर जमीन पर गिर जाता है। और जैसे ही उसकी आंखें खुलती है वो खुद को अपने दिल्ली वाले छोटे से घर में पाता है जहां वो पिछले दो साल से रह रहा था। जब वो नींद से उठा था तब उसके दिमाग में पहला ख्याल यही आया था कि कहीं ये सब सपना तो नहीं था, शायद ये सब सपना ही होगा। ऐसा बोलकर वो बाथरूम में चले जाता है और जैसे ही वो अपना मुंह धोने जा ही रहा था कि वो बाथरूम में लगे शीशे में अपना चेहरा देखता है और देखकर हैरान रह जाता है। वो देखता है कि उसकी आंखों का रंग नीला हो गया था और उसके चेहरे पर पहले जो निशान थे वो सब चले गए हैं और उसके चेहरे का रंग भी गोरा हो गया है। यही नहीं बल्कि उसका चेहरा भी पूरा बदल गया था और अब उसका चेहरा किसी एक्टर से कम नहीं लग रहा था। उसे देखकर कोई बता ही नहीं सकता कि ये वही राहुल है जिसका कल तक इतना बुरा चेहरा था कि लोग उससे दूर भागते थे।
फिर वो अपने घर में लगे बड़े वाले आईने में अपने पूरे शरीर को देखता है और वो देखकर वो और भी एक्साइटेड हो जाता है, क्योंकि उसका चेहरा ही नहीं बल्कि उसका पूरा शरीर पहले से बहुत बदल चुका था। अब वो पहले से काफी पतला हो गया है, बल्कि उसके सिक्स पैक्स भी आ गए हैं, जिसे वो पहले से भी ज्यादा हॉट लग रहा था। इन शॉर्ट अब वो दिखने में किसी मॉडल से कम नहीं था और वो भी ए ग्रेड मॉडल से। ये सब देखकर वो सबसे पहले तो भगवान का शुक्रिया अदा करता है और फिर उस आदमी का जो उसे दूसरी दुनिया में ले गया था। फिर वो अपनी अलमारी से कुछ शर्ट ट्राई करता है, पर अब उसको सभी शर्ट ढीली पर रही थी तो वो अपने इकलौते दोस्त विजय को कॉल लगाता है और वो उसे एक जोड़ी कपड़े लेकर अपने घर आने को कहता है। और जब वह राहुल के घर पहुंचता है तो राहुल को देखकर उसका मुंह खुला का खुला रह जाता है। पहले तो उसे यकीन ही नहीं होता, पर फिर थोड़ी देर बाद वो आर्यन को बोलता है, अबे साले, मैं तुझसे पिछले एक साल से नहीं मिला तो तूने इस एक साल में अपने आप को इतना बदल डाला कि अब मेरी पहचान में ही नहीं आने लगा। असल में विजय अपने घर में अकेला काम वाला था, इसलिए वो पिछले एक साल में काम करने के लिए दिल्ली से बाहर चला गया था और अभी बस कुछ दिन पहले ही लौटा था। और वही आर्यन तो बस अपना हाथ अपने सर के पीछे रखकर मुस्कुराता रहता है। फिर वो विजय से कपड़े लेता है और घर से बाहर निकल जाता है। तो कैसा होगा आर्यन का सफर? क्या आर्यन दोबारा जा पाएगा दूसरी दुनिया में? कैसे आर्यन लड़ेगा और भी खतरनाक दुश्मनों से? जानने के लिए देखिए Zero to hero.